Hello friend, welcome back to my channel beauty gossip, जहां मैं आपके साथ शेयर करती हूं कई सारे ब्यूटी स्किन केयर टिप्स और हेयर केयर टिप्स। लेकिन आज के इस video में जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं वो है अपना मैटरनिटी hospital bag. तो अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपने नोटिस किया होगा कि मेरे चैनल पे video जो है पहले के अकॉर्डिंग थोड़े कम अपलोड हो रहे हैं। तो इसका एक रीज़न है कि जो मेरा ये प्रेगनेंसी का लास्ट मंथ चल रहा है और मैं किसी भी वक्त लेबर में जा सकती हूँ, तो इसकी वजह से मैं जो अपना ये क्वालिटी टाइम होता है ये पूरा एंजॉय कर रही हूँ, या फिर ये बोलूँ कि मैं अपने मी टाइम का पूरा पूरा यूज़ कर रही हूँ। तो इस टाइम पे मैंने वर्कलोड थोड़ा कम ले रखा है, इस वजह से video कम बना पाती हूँ। और तो मेरी प्रेगनेंसी जर्नी का ये जो टाइम है इस टाइम थर्टी नाइन वीक में पहुँच चुका है और इस वक्त ऐसा है कि कभी भी लेबर हो सकता है और कभी भी मैं लेबर में जा सकती हूँ। तो मैंने लेबर में जाने से पहले जो अपना hospital bag पैक किया है, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि मैंने अपने बैग में क्या-क्या पैक किया है अपने लिए। और अगर आप भी प्रेग्नेंट हैं या फिर आप भी अपना बैग पैक करने से पहले कुछ सर्च कर रही हैं कि आपको क्या-क्या पैक करना है, तो ये मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि मैंने अपने लिए क्या-क्या पैक किया है और आपको भी क्या-क्या पैक करना चाहिए। hospital bag में जो मैंने सबसे पहले पैक किया है वो किए हैं कपड़े। मैं आपको बता दूं कि कपड़े जब भी आप पैक करें तो मौसम के हिसाब से करें, क्योंकि इस टाइम पे मेरी delivery सर्दियों में है तो मैंने कुछ ये गर्म कपड़े अपने पैक किए हैं। तो आप अपने सीज़न के हिसाब से अपने कपड़े रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे जैसे ठंड का सीज़न है तो मैंने कुछ वूलन के अपने लिए टॉप रखे हैं, कुछ वूलन के पैजामा रखे हैं और उसके बाद मैंने जो रखा है, मैंने यहाँ पे दो स्टॉल अपने लिए वूलन के रखे हैं, क्योंकि delivery सर्दियों में है, क्योंकि ठंड लग सकती है कि ठंड का टाइम है तो हॉस्पिटल से घर आते वक्त या फिर हॉस्पिटल के अंदर अगर मुझे स्टॉल की ज़रूरत होती है तो मेरे पास होना चाहिए, इसलिए मैंने अपने लिए दो वूलन के स्टॉल यहाँ पे रखे हैं। तो मैंने जो अपनी पैकिंग की है वो मुझे हॉस्पिटल लिस्ट जो प्रोवाइड हुई थी उसके हिसाब से की है। तो अगर आपको हॉस्पिटल से लिस्ट मिलती है तो आप अपनी पैकिंग उस हिसाब से कर सकते हैं। कई हॉस्पिटल वाले काफ़ी कुछ प्रोवाइड कराते हैं, कई हॉस्पिटल काफ़ी कुछ प्रोवाइड नहीं करते हैं, तो आपको एक बार अपना बैग अच्छे से पैक कर लेना चाहिए। अगर जो चीज़ें आपको हॉस्पिटल से मिल रही हैं आप उनके साथ कंफर्टेबल हैं तो आप उनको अवॉइड कर सकते हैं पैकिंग में। इसके अलावा जो तीसरी चीज़ मैंने पैक की है वो पैक की है मैंने कैप, वूलन की कैप है। ठंड लगी सकती है कानों में या सर पर, तो वूलन की कैप मैंने रखी है। इसके साथ ही मैंने दो तीन जोड़ी पेयर ऑफ सॉक्स रखे हैं, पैरों में ठंड ना लगे पैरों को बचाने के लिए मैंने दो तीन जोड़ी सॉक्स रखे हैं। तो मैं आपको कहना चाहूँगी कि अगर आपकी delivery गर्मियों में या बरसात के सीज़न में भी है तो आप अपने साथ एक हल्का स्टॉल और दो तीन पेयर ऑफ सॉक्स तो रखें ही रखें, क्योंकि कब ज़रूरत पड़ जाए कुछ कह नहीं सकते। तो इससे अच्छा है आपके पास ना हो, उससे अच्छा है कि आप पहले से ही तैयारी करके रखें और अपने hospital bag में स्टॉल और सॉक्स ज़रूर रखें।
तो पांचवी चीज़ जो सबसे इम्पॉर्टेंट थी और हॉस्पिटल वालों ने भी मेंशन किया हुआ था तो वो मैंने अपने लिए रखी है मैटरनिटी ब्रा। दो तीन पैक मैंने मैटरनिटी ब्रा के रखे हैं। अगर आप नहीं रखना चाहते हैं तो आप नॉर्मल ब्रा भी कैरी कर सकते हैं, लेकिन मैटरनिटी ब्रा के साथ काफ़ी ईजी होता है बेबी को फीड कराना, तो अगर आप ले सकते हैं तो आप इसको ज़रूर लीजिए। तो सिक्स नंबर पे जो मैंने रखा है, या फिर ये कहूँ कि आफ्टर delivery जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होने वाली है मेरे लिए, वो मैंने यहाँ पे रखा है मैटरनिटी पैड। ये मैंने फ़र्स्ट क्राई से लिया था, आप किसी भी शॉप या किसी भी उससे ले सकते हैं। और उसके अलावा जो मैंने रखा है वो है ये डिस्पोजल ब्रेस्ट पैड, क्योंकि delivery के बाद काफ़ी सारा लीकेज होता है ऐसा मैंने सुना है, तो उसके लिए मैंने पहले से ही ये ब्रेस्ट पैड डिस्पोजल ख़रीद लिया है। आप चाहें तो इसे, अगर आपको लगता है कि आपको उतना लीकेज नहीं होगा या उतना लीक नहीं होगा तो आप अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन कब क्या हो जाए कुछ कह नहीं सकते। फॉर सेफ्टी साइड मैंने ये रखा है क्योंकि कब ज़रूरत पड़ जाए कुछ पता नहीं, तो कपड़े ख़राब ना हो इसलिए मैंने इसका एक पैक रखा है। और इन सब के अलावा जो मैंने एक और चीज़ अपने मैटरनिटी बैग में पैक की है वो है अपने अंडर गारमेंट्स, और काफ़ी सात आठ मैंने ओल्ड वाले भी रखे हैं क्योंकि इस टाइम पे काफ़ी ब्लीडिंग होती है, तो मैंने सुना है कि काफ़ी ख़राब हो जाते हैं, यूज़ एंड थ्रो वाली सिचुएशन होती है, तो मैंने फाइव सिक्स पैक ओल्ड वाले अंडरगारमेंट्स रखे हैं। इसके अलावा मैंने अपने लिए दो तीन पतले वाले स्टॉल रखे हैं ताकि अगर बेबी को फीड कराऊं तो कवर अप करने के लिए रखे हैं। फर्स्ट क्राई पे मैंने काफ़ी सारे ऑनलाइन भी देखे थे, लेकिन वो मुझे उतने यूज़ यूज़फुल नहीं लगे क्योंकि थोड़े टाइम के लिए चाहिए होते हैं और काफ़ी महंगे वो मिल रहे थे, तो मैंने उन्हें अवॉइड किया है। तो अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं, अदरवाइज़ आप भी स्टॉल या फिर कुछ शॉल वगैरह से काम चला सकते हैं। इसके अलावा मैंने अपने मैटरनिटी बैग में कुछ ज़्यादा नहीं, बहुत थोड़ी टॉयलेटरीज रखी हैं, जैसे फेस वॉश हो गया, टूथब्रश हो गया, कॉलगेट हो गया और मॉइस्चराइज़र हो गया। बस मैंने इतना ही यहाँ पे रखा है और एक लिप बाम मैंने रखा है। इससे ज़्यादा मैंने कुछ कैरी नहीं किया क्योंकि आपको पता ही है कि हॉस्पिटल में इतना सजने संवरने का तो मन करता नहीं है, तो बेफालतू में फालतू का लगेज कैरी करने से अच्छा मैंने बहुत लिमिटेड चीज़ें रखी हैं, toothbrush, toothpaste, face wash, moisturiser और लिप बाम। इसके अलावा मैंने कुछ नहीं रखा। एक कॉम मैंने ज़रूर रखी है और दो तीन हेयर क्लिप और रबड़ रखे हैं। तो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, अगर आपको लगता है कि आपको टाइम मिलेगा और आपको बहुत अच्छे से तैयार होके घर आना है तो आप अपने उस हिसाब से अपने मेकअप का जो बैग होता है वो कैरी कर सकते हैं। फ़िलहाल मैंने यहाँ पे इस तरह का कोई मेकअप ज़्यादा कैरी नहीं किया। तो ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि मैंने अपने hospital bag में अपने लिए क्या-क्या रखा है। जल्दी मैं आपके साथ एक और वीडियो शेयर करूँगी जिसमें मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने अपने बेबी के hospital bag में बेबी के लिए क्या-क्या चीज़ें रखी हैं, ताकि आपको भी आइडिया मिल जाए। तो जल्दी मिलूंगी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।